नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel में। मैं अभय और आज बात करेंगे कि कैसे आप YouTube को background में play कर सकते हो। जी हाँ, बहुत बार होता है कि आप YouTube पे कोई सॉन्ग आपको सुनना होता है, साथ ही आपको कोई एक एप्लीकेशन यूज़ करना होता है, लेकिन जैसे ही आप YouTube से उस एप्लीकेशन पे स्विच करते हैं, आपका जो YouTube है वो बंद हो जाता है, उस पर सॉन्ग चलना बंद हो जाता है और आप उस गाने को नहीं सुन पाते हैं। लेकिन आज मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप YouTube के सॉन्ग्स या जो भी वीडियो आप सुनना चाहते हैं background में उसे आप सुन सकते हैं और उसी समय किसी दूसरे एप्लीकेशन को अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी आप कर पाएंगे। काफ़ी सिंपल तरीका है, इस वीडियो को कंटिन्यू आपको फॉलो करना है, तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे कि एक्चुअल में YouTube को background में आप कैसे play कर सकते हैं। तो सब कुछ विस्तार से आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक आप ज़रूर कर दे। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए मैं आपको लेकर चलता हूं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। पहले क्रोम को ओपन करना है, उसके बाद यहाँ पे आप YouTube सर्च कर ले। यहाँ पे मेरे पास शॉर्टकट है YouTube का, तो डायरेक्टली मैं उसे ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद राइट साइड में आप ऊपर में थ्री डॉट दिखेंगे, यहाँ पे आपको जाना है और डेस्कटॉप साइट पे आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। उसके बाद ये डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। उसके बाद जो भी सॉन्ग या YouTube का वीडियो आप background में play करना चाहते हैं उसको इस तरह से आप ओपन कर लें। देखिए इस तरह से ये सॉन्ग ओपन हो चुका है। उसके बाद आप background में देख सकते हैं ये गाना जो है आपका ये ओपन दिख रहा है। उसके बाद आप इसे इस तरह से इस सॉन्ग को आप अगर यहाँ से मैं इसे मिनिमाइज़ कर देता हूँ, हटा देता हूँ और कोई दूसरा एप्लीकेशन मैं ओपन कर लेता हूँ। जैसे मान लीजिए फ़्लिपकार्ट को मैं ओपन कर लेता हूँ, मैं दिखाता हूँ इसे। फ़्लिपकार्ट को मैंने ओपन कर लिया और background में लेकिन वो जो गाना है अभी भी है और इस तरह से इसे टैप करके उस गाने को आप ओपन कर सकते हैं। तो ये सिंपल सा तरीका है, आप YouTube को background में play कर सकते हैं। कोई पसंदीदा गाना अगर आप सुनना चाहते हैं YouTube पे तो इस तरह से क्रोम ब्राउज़र को यूज़ करके डेस्कटॉप मोड में कन्वर्ट करके आप आराम से YouTube के किसी वीडियो को आप सुन सकते हैं और साथ ही कोई दूसरा एप्लीकेशन आप यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो इस तरीके को आजमाएं और अभी तक के लिए धन्यवाद। इस तरह के टेक अपडेट्स के लिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें। Thank you.